अगर आपको भी CID शो देखना पसंद है और आप CID के इंस्पेक्टर दाया यानि की दायनन शर्टी को देखना पसंद करता है तो सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तों जैसा कि आप लोग उने थंदल में दखा इंस्पेक्टर दाया को सुना दिया गया है फासी की सजा जी हाँ दोस्तों इंस्पेक्टर दाया को होने वाली है फासी क्यों इंस्पेक्टर दाया को फासी होने वाला है CID के hero कहे जाने वाले inspector दया ने ऐसा क्या गुनाह कर दिया है जिसकी बज़े से उन्हें फासी की सजा दी जा रही है सब कुछ दोस्तों आपको इस video में बताने जा रहा हूँ तो video को अन तक जरूर दिखेगा दोस्तों लेकिन उससे पहला आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए आया है या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीचे सब्सक्राइब और साथ में जो बेल आइकन यानि कि जो घंती का बटन है नीचे उसको दबा के अल सेलेट कर ले ताकि हमारा आने वाले सारे नए वीडियो गे नोटिफिकेशन्स आपको मिलता रहे जब भी हमको नए वीडियो अफ्लूर करते हैं तो दोस्तों अगर बात करें CID के सीजन वान के बारे में तो CID के सीजन वान जब बंद हो आता तो इंस्पेक्टर दया यानि कि द्यान शेटी ने काफे गुसा भी किया था और काफे नाराजगी भी चताई थी कि अचानक से यह जो शो है यह क्यों बंद हो गया इंस्पेक्टर दया ने अपने ट्विटर अकाउन पर अपने इस्टाग्राम अकाउन पर भी और एक इंटोवू में भी यह कहा था कि CID शो जो है उसको ऐसे बंद नहीं करना चाहिए था क्योंकि यह काफे लोगप्रिय शो था अगर बंद करना ही है बंद करना ही था तो पहले लोगों को बताना चाहिए था कि हां हम यह शो जो है बंद कर रहे हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ दोस्तों आपको भी पता होगा अक्टूबर 2018 में अचानक से CID का शो बंद कर दिया गया उसके बाद दोस्तों एक नया शो आया CID टीम का जिसका नाम था CIF जो की पर आता था लेकिन दोस्तों उस शो को उतना पॉपुलरिटी नहीं मिल सका यह वो शो इतना लोगप्रिया नहीं हो सका जितना CID का सीजन वान था वहीं पर बात करें आने वाले सीजन 2 के बारे में यानि कि CID 2 के बारे में तो CID 2 में आपको काफी अच्छ अच्छ कि CID 2 की पर वहीं की CID's पारे में वहीं भी आपको ईत这 नहीं बाले मिल सीजन 3 का की लीए ने सेन वाले से आपके डाए मिल नहीं हो मिले अपको पेड़रु अच्छ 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 मैं भावान है इन्सपेक्टर द्या को एक जूटे कतली के सेजा सुना देता है . और उनकी फासी को पंदरा दिन बचे होते हैं तो CID की ठान लेती है कि इसी पंदरा दिन में वो असली गुनागार तक पकड़ेंगे और इंस्पक्टर दया को बेगुना साबित करेंगे तो दोस्तों CID पूरे दिलो जान से अपने काम पर लग जाती है और इंस्पक्टर दय CID के हीरो है वो कभी भी किसी का कतल नहीं कर सकते तो दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताईए कि CID के सिजन 2 को देखने के लिए आप लोग कितने एक्सेटेड हैं मैं मिलता हम आप सबसे नेक्स वीडियो में